हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे keema अफ़गानी। तो चलिए इसकी recipe देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये पाव किलो keema ले लेंगे, इसे अच्छे से धो लेंगे। फिर इसमें हम एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अगर आपका keema आधा किलो है तो एक बड़ा चम्मच ऐड करें या तो फिर ये वाले दो चम्मच। और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे कि keema जो है अच्छे से गल जाए। पहले हम कीमे को अच्छे से गला लेंगे, यानी कि अच्छी तरह से पका लेंगे। फिर से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे गैस पर रखकर अच्छे से 10 मिनट तक पका लेंगे ताकि keema जो है वो अच्छी तरह से गल जाए। फास्ट करके जब इसका बॉयल आने लग जाए तो फिर ढककर इसे 10 मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए, गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे ढककर अच्छे से पूरा गला लेंगे keema 10 से 12 मिनट के लिए। फिर ये देखिए हमारा keema जो है वो गल गया है अच्छी तरह से। अभी हम इसे साइड में रख देंगे। तब तक हम इसका, इसके लिए एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। पांच हरी मिर्च है ये, आप लोग आपके टेस्ट के हिसाब से तीखा ऐड करें। और एक बड़ी प्याज है, ये ऐड कर देंगे। आप लोग ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा मिर्च ऐड कर सकते हैं। और एक मुट्ठी हरा धनिया है और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ये ठंडा पानी है। और इसमें एक चम्मच छोटा अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। आप लोग चाहे तो अक्खा भी अदरक लहसुन इसमें ऐड करके ग्राइंड कर सकते हैं या तो पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। और इसे हम देखिए ग्राइंड कर लेंगे अच्छी तरह से, इसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। और अब हम एक पतीली में एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे, एक से डेढ़ चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और इसमें घी भी ऐड करेंगे। दो चम्मच घी ऐड कर देंगे, दो छोटे चम्मच। और ये खड़े मसाले ऐड कर देंगे। ये दो तीन दालचीनी के छोटे टुकड़े हैं छोटे, तीन हरी इलायची है छोटी और तीन लौंग है, इलायची को खोल कर डालेंगे। और आठ से दस काली मिर्च है, ये आप लोग स्किप ना करें खड़े मसाले। और जब इसमें थोड़ा सा बॉयल बबल्स आने लगे तो इसमें हम जो ग्रीन पेस्ट है हमारा, वो हरा मसाला जो हमने पेस्ट रेडी किए थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें जो प्याज की स्मेल है वो कच्ची वो चली जाए। और थोड़ा सा जार में पानी डालकर इसमें ऐड कर देंगे।
अच्छे से इसे भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम करके, ताकि प्याज की जो कच्ची स्मेल है वो चली जाए। फिर इसमें हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा ऐड करेंगे, ज़ीरा पाउडर और ये पाव चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके अच्छे से इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे। फिर उसके बाद इसे ढककर थोड़ा सा पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। ये देखिए ऑयल जो है वो सेपरेट हो गया है, ऑयल और जो घी हमने ऐड किए थे। अब इसमें हम दही ऐड कर देंगे, दो बड़े चम्मच दही ऐड कर देंगे, दो से तीन चम्मच, और इसमें और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसे भी भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए। अच्छे से इसे भी भून लेंगे ताकि दही के जो है वो लम्स ना रहे इसमें। फिर इसमें जब अच्छी तरह से ये हो जाए, पक जाए, फिर इसमें हम थोड़ा सा ये देखिए नमक ऐड कर देंगे। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। फिर इसे इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसे, फिर इसमें हम जो हमारा keema हमने पकाए थे वो इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पाँच से छः मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लेंगे फिर से। ये देखिए माशाल्लाह से इसमें बॉयल आ रहा है, अच्छे से ये भी पका लेंगे। ये recipe को आप बकरा ईद में भी ट्राई कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करके भी अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर पाँच से छः मिनट के लिए गैस की फ्लेम स्लो करके पका लेंगे। फिर ढक्कन हम हटा लेंगे पाँच छः मिनट के बाद और इसे फिर से अच्छे से भून लेंगे गैस की फ्लेम हाई करके। अब हम गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और इसमें फ़्रेश cream ऐड कर देंगे। फ़्रेश cream भी आप लोग स्किप ना करें, इसमें फ़्रेश cream का ही जब तक अगर आप फ़्रेश cream नहीं डालेंगे तो इसमें वो टेस्ट नहीं आ पाएगा जैसा हमें टेस्ट चाहिए keema अफ़गानी का। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर बाद में गैस की फ्लेम हम हाई कर लेंगे।
ये देखिए माशाल्लाह से हमारा keema अफ़गानी जो है वो रेडी हो गया है। और इसमें हम पाँच छः हरी मिर्च ऐड कर देंगे कट स्लिट की भी, और अच्छे से इसे भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और हमारा जो फिर उसके बाद keema अफ़गानी वो रेडी हो गया है। अब इसमें हम स्मोक फ्लेवर देने के लिए कोयला हमने गरम कर चुके थे पहले से ही। अभी इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे। और ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा स्मोक आ गया है। वैसे ही ढक्कन ढककर इसे रख देंगे। जितना देर रखोगे उतना अच्छा उसमें उसका फ्लेवर आ जाएगा। और अब हम इसे निकाल लेंगे, डिश आउट कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा माशाल्लाह से हमारा keema अफ़गानी रेडी हो गया है। और अगर आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ ऐसी अच्छी लगी है तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारी recipe की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।